सौ MARKS से नीचे jee mains में आपके बनते ही नहीं है, उससे ही ऊपर ही बनेंगे। अगर आपके सौ MARKS से नीचे आ रहे हैं, बहुत बुरी बात है। कई बच्चों को जो मॉडर्न फिजिक्स होती है ना, वो ऐसा लगता है कि सर हम क्यों पढ़ें, ठीक है सर इसमें कुछ चीजें रटनी पड़ रही है या ना। आप बिलीव नहीं करेंगे, जिन बच्चों के MARKS बीस से कम आते हैं jee mains से, अगर वो सिर्फ और सिर्फ एटम्स वाला चैप्टर, ड्यूअल नेचर वाला और न्यूक्लियाई वाला चैप्टर भी पढ़ के चले जाए और लॉजिक गेट्स, ठीक है, तब भी आप अपने टोटल में कह रहा हूं, टोटल फिजिक्स में कह रहा हूं, टोटल फिजिक्स में आप बीस से ऊपर स्कोर कर जाएंगे, बीस से ऊपर। और केमिस्ट्री में एक दो क्वेश्चन आपके बढ़ जाते हैं। देखो डी ब्रॉगली यहां पर भी है, डी ब्रॉगली वहां, सिमिलर क्वेश्चन आते हैं। डी ब्रॉगली आपका बोहर्स मॉडल, फिर Rutherford model, Thomson model, photo electric effect, फिर उसके बाद आपकी first order kinetics, chemical chemical kinetics की यहां पर रेडियो एक्टिविटी हो जाती है। वहां पर भी जो आपकी केमिस्ट्री में, न्यूक्लियर केमिस्ट्री में आप पढ़ते हैं सारी चीजें, वही ऑलमोस्ट चीजें यहां पर आप दोबारा पढ़ते हैं। केमिस्ट्री की दो तीन क्वेश्चन, केमिस्ट्री के दो क्वेश्चन और फिजिक्स के चार क्वेश्चन, पांच क्वेश्चन, और सात क्वेश्चन तो ऐसे ही हो जाते हैं। हर साल की बात बता रहा हूं, हर साल लॉजिक गेट का एक क्वेश्चन आता ही आता है। तो आप मरे से मराना फिजिक्स केमिस्ट्री में अगर आप पांच छह चैप्टर ये पढ़ ले जाएं, पांच छह चैप्टर, जो कहते हैं ना सर हमारे तो MARKS बीस से कम आ गए, बनता ही नहीं है यार। मैं मतलब उन बच्चों को फिर ऐसा लगता है कि मतलब पकड़ के पीट दो, बनता ही नहीं है यार। बीस MARKS तो आपके ऐसे ही आ सकते हैं फिजिक्स में। और पूरा अगर आपने सिलेबस पढ़ा है आपके तीस चालीस MARKS केमिस्ट्री फिजिक्स से नीचे आने नहीं चाहिए, ठीक है। अब जो बच्चे कहते हैं ना sir hundred cut off sir tough हो जाती है पा, पार करने के लिए, ये करने के लिए, वो करने के लिए, वही तीस चालीस MARKS अगर आप देखें फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स में हर जगह के इजी होते हैं। सौ MARKS तो ऐसे ही आने चाहिए। अगर आपके सौ MARKS से नीचे आ रहे हैं, बहुत बुरी बात है, बहुत बुरी बात है। आप नेगेटिव ज्यादा खा रहे हैं और उस पर खा रहे हैं जिसमें नहीं खाना चाहिए था। हाँ, सिर्फ ट्वेंटी कह रहा है बेटा, जिनके ट्वेंटी भी नहीं आ रहे ना, मैं उनके लिए कह रहा हूं। जो कहते हैं ना कि सर जिनके टोटल MARKS सत्तर अस्सी के आसपास आते हैं, उससे कम आते हैं, मैं कह रहा हूं आपको ये सोचना चाहिए कि आपके तो कुछ ऐसे चैप्टर्स हैं जो आपके डायरेक्टली आ जाते हैं, केमिस्ट्री में भी फिजिक्स में भी। अगर आप सीरियसली पढ़ लेंगे तो आपके सौ MARKS से नीचे jee mains में बनते नहीं है। टू बी वेरी ट्रू, सौ MARKS से नीचे jee mains में आपके बनते ही नहीं है, उससे ही ऊपर ही बनेंगे। बस आपको वही है, कंसिस्टेंट रह के थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा, जो आप शायद नहीं करते।